जय हिंद स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे एक और इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट और useful causative verb make. Make का मतलब होता है बनाना, करना या करवाना। क्योंकि ये Causative verb है तो Make verb को यूज़ करके डूअर यानी सब्जेक्ट अपना काम किसी और से करवाएगा। ये अभी तक हमने लेट और Get को Causative verb में ये पॉइंट जान लिया है। अब क्योंकि Make मेन वर्ब है तो जैसे सभी मेन वर्ब की फॉर्म्स होती हैं, इसकी भी फॉर्म होती है, Make, मेड, मेड। फिर कंटिन्यूअस है तो मेकिंग और इंडेफिनिट है तो मेक्स। ये इसकी पांचों वर्ब फॉर्म होती हैं। अब थोड़ा सा हम रिवीजन कर लेते हैं कि जो डूअर है उसको काम करवाना है, लेकिन काम करवाने के सबके अपने तरीके होते हैं और हर किसी से एक ही ऐसा नहीं है आप सबको रिक्वेस्ट करके काम करवाएं या सबको काम करके परमिट दें। कहते हैं ना कि जब सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो उंगली को टेढ़ी करना पड़ता है। तो ये जो Make है ये टेढ़ी उंगली से काम करवाने की वर्ब है। लेकिन हम पहले रिवीजन कर लेते हैं थोड़ा सा। जो लेट वर्ब है इसमें डूअर या सब्जेक्ट क्या करता है, काम को करने की, काम को करवाने की परमिशन देता है, अनुमति देता है, अलाउ करता है। जैसे कि माँ ने मुझसे कमरा साफ करवाया, इसका मतलब यदि डूअर का मतलब ये है कि उसने मुझे कमरा साफ करने की अनुमति दी, यदि सब्जेक्ट का सेंस ये है तब क्या यूज़ होगा, लेट यूज़ होगा। और Get में हमने क्या कहा पढ़ा था, यदि डूअर किसी काम को करवाने के लिए परसुएट करता है, किसी को मनाता है, उसको कन्विंस करता है, उसको रजामंदी, उसको कि भाई तुम ऐसा कर दो, उसको तैयार करता है, एनकरेज करता है, प्रोत्साहित करता है। जैसे घरों में अक्सर कोई काम कराना होता है तो जो बड़े भाई बहन या माँ या पिता क्या करते हैं, बच्चों को एनकरेज करते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं, उनको अप्रिशिएट करते हैं ताकि वो काम कर दे। तो यदि जो डूअर है वो काम करवाने के पीछे उसकी मंशा ऐसी है, तब कौन सी Causative verb यूज़ होगी, Get Causative verb use होगी। अब मान लीजिए वही सीधी उंगली से घी नहीं निकल रहा है, यदि काम तो करवाना है डूअर को, सब्जेक्ट को, लेकिन करने वाला ना तो वो कन्विंस हो रहा है, ना उसको परसुएट किया जा सकता है, ना उसको मनाने की भी कोशिश की, वो नहीं माना, तब क्या होता है? तब किसी तरीके से उसको धमका कर, उसको प्रेशराइज करके, उसको आ, कि ये काम तुम्हें ऐसा करना ही है, ये रिक्वायर है इस काम को करने के लिए, तब उससे काम करवाया जाता है। और इस कंडीशन में कौन सी वर्ब यूज़ होगी? तब होगी Causative verb Make. जैसे एक सेंटेंस लेते हैं, माँ ने मुझसे कमरा साफ करवाया। अब जो मैं है वो मान लीजिए उससे कमरा साफ करते नहीं बनता है, लेकिन वो तो करना चाहता है। अब वो करना चाहता है, माँ नहीं करवाना चाहती, तो माँ ने उसने क्या किया, माँ ने फिर उसको परमिट किया कि ठीक है तुम कमरा, तुम्हें कमरा साफ करने की परमिशन है। तो यहाँ पर लेट वर्ब हो गई। अब जो ये डूअर है, मदर है, उसने मुझसे कमरा, तो माने ये जो मुझसे यानी मैं हूँ, मैं काम करने के लिए तैयार नहीं हूँ, तो क्या किया, मुझको कन्विंस किया, मुझको एनकरेज किया, मुझको परसुएड यानी मनाया किसी तरीके से। जब डूअर का काम करवाने का तरीका ये हो तो कौन सी Causative verb यूज़ होगी, तब Get यूज़ होगी। अब मान लीजिए काम करवाने के लिए किसी तरीके से करने के लिए तैयार नहीं है, डूअर काम करवाना चाहता है। जैसे घरों में क्या होता है, माँ या पिता किसी काम के लिए कहते हैं, बच्चे नहीं मानते हैं। सपोज मदर ने कहा कि अपनी जो बुक्स शेल्फ है उसको जमा दो, नहीं मान रहे हैं, तो क्या होता है अंत में फिर जो मदर है, माँ है, वो क्या करती है, वो फोर्सफुली उस काम को करवाती है, वो प्रेशराइज करके कि तुमको चाहे कुछ भी हो जाए, तुमको खाना नहीं मिलेगा या फ्रेंड से बात करने नहीं मिलेगी या खेलने, ये क्या है, ये थ्रेट देकर यानी थम धमकी देकर वो काम करवाती है, या फिर पिता से पिटवाने की थ्रेट धमकी देना, यानी काम करवाने के लिए फिर क्या तरीका अपनाया जाता है, फोर्सफुली या प्रेशराइज करके उस काम को करवाया जाता है। तो जो Make Causative verb है उसमें क्या होता है, डूअर काम करवाता है, लेकिन कैसे करवाता है, वो फोर्सफुली करवाता है, वो प्रेशराइज करके करवाता है। तो हम आगे अब देखेंगे कि जो फोर्सफुली करवाया जाता है या प्रेशराइज करके करवाया जाता है तो वो उनमें क्या-क्या सेंटेंसेस आ सकते हैं, कौन से तरीके के सेंटेंसेस डूअर के द्वारा उनको बोला जा सकता है, लिखा जा सकता है। इनके रूल्स और स्ट्रक्चर को हम आगे पढ़ेंगे। जब तक आप इसको नोट कीजिए और आगे हम इसी इंटरेस्टिंग वर्ब के कुछ इंटरेस्टिंग सेंटेंसेस को पढ़ेंगे, बोलना सीखेंगे, लिखेंगे। तो इसको नोट कर लीजिए आप। और अब हम देखते हैं कि Make Causative verb का यूज़ किन किन कंडीशंस में किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है, डूअर के द्वारा, जो काम करवाता है। देखिए कब कब, जब डूअर यानी कर्ता, सब्जेक्ट किसी से फोर्सफुली, फोर्सफुली का मतलब फोर्स के साथ में, बल के साथ में या प्रेशराइज करके दबाव बनाकर काम करवाए। अब ये फोर्सफुल में क्या-क्या हो सकता है? या तो वॉयलेंस, अक्सर आप लोग न्यूज़पेपर में सुनते हैं मांगे पूरी नहीं होती तो लोग क्या करते हैं, वॉयलेंट हो जाते हैं, हिंसात्मक हो जाते हैं। तो ये क्या है, अ काइंड ऑफ फोर्स यानी प्रेशराइज करना। तो या फिर थ्रेट, धमकी देकर भी करवाया जाता है काम। दबाव कैसे बनाया जाता है, या तो वॉयलेंट हो जाते हैं या फिर थ्रेट यानी धमकी देकर किया जाता है, जिसको कि प्रेशराइज करना, या फिर एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग प्रेशर, बहुत ही ज़्यादा दबाव बनाकर जो डूअर है वो किसी से काम करवाता है। आप अक्सर देखते होंगे युद्ध क्यों होते हैं, युद्ध इसीलिए होते हैं क्योंकि उसमें दबाव बनाया जाता है कि जो कंट्री वो चाहता है तो वो क्या करता है, अपनी बात को मनवाने के लिए एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग प्रेशर, वॉयलेंस होती है उसमें, थ्रेट्स होती हैं और प्रेशर क्रिएट किया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में किस वर्ब का यूज़ होगा, Make verb का as a causative doer use करेगा। फिर नॉर्मल प्रेशर, नॉर्मल प्रेशर है ना, थोड़ा दबाव, जैसा हम लोग घरों में देखते हैं या आपस में फ्रेंड सर्कल में आपने अपने फ्रेंड से एक बात कही, वो नहीं मान रहा है तो क्या कहते हैं, चलो तुमसे कट्टी, तुमसे बात नहीं करेंगे। तो यह क्या है, this is also a kind of pressure. ये प्रेशर बनाना कि मेरे साथ मेरी बात मानो या ऐसा कर दो नहीं तो मैं तुमसे बोलना बंद कर दूंगा या कर दूंगी। घर में भी ऐसा होता है कि कई बार जब बच्चे कहना नहीं मानते हैं तो माँ प्रेशर बनाती है, उनको डांटती है, फटकारती है और नहीं तो फिर पापा से पिटवा देना, यानी खुद ना पीट कर पापा से पिटवा देना। तो ये क्या है, ये भी एक प्रेशर बनाना हुआ। तो इन कंडीशंस में क्या होता है, Make verb का यूज़ किया जाता है। किसके द्वारा, डूअर के द्वारा। जब वो खुद काम ना करके किसी और से फोर्सफुली काम करवाए, प्रेशर डलवा के काम करवाए। प्रेशर बहुत ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। दूसरा देखिए, कंपल्शन यानी बाध्यता। जैसे स्कूल में क्या होता है, आपको यूनिफॉर्म पहनकर आना है, ये क्या है, कंपल्शन है। किसी ऑफिस में है तो आपको अपना आईडी लगाकर जाना है, कोई जॉब में जा रहा है या आप कोचिंग में जा रहे हैं, नीट की कोचिंग कर रहे हैं, आईआईटी की कर रहे हैं, जहाँ पे क्या है आपको अपनी आईडी को लगा के जाना, तो ये क्या है वहाँ पे रिक्वायर है, ये कंपलसरी है। तो ऐसे में क्या होता है, जो डूअर है वो क्या करता है, आप पे कंपलसरी कर देता है, उसको बाद आपका मन नहीं करे तब भी आपको ऐसा करना है। आपको स्कूल में ऐसा लगता है कि हम यूनिफॉर्म कभी-कभी अच्छे कपड़े पहन के आ जाए, नहीं, लेकिन वहाँ पर आपको कंपलसरी वहाँ पे जो रिक्वायर है वो क्या है कि आपको यूनिफॉर्म में ही आना है, तो वो क्या हुआ, वहाँ पर Make verb जो डूअर है, जो भी एजेंसी है, वो किस वर्ब का यूज़ करेगी, Make का यूज़ करेगी। तीसरा देखिए रिस्पेक्टिव फोर्सेस। कई बार क्या होता है, ना चाहते हुए भी रिस्पेक्टिव, जिनका हम रिस्पेक्ट करते हैं उनकी बात माननी पड़ती है। जैसे क्लास में आपसे टीचर ने कहा जाओ वहाँ से स्टाफ रूम से मेरी वो बुक उठा लाओ, अब आपका मन तो नहीं है लेकिन आपको जाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आप उनका रिस्पेक्ट करते हैं, अपने बड़ों का रिस्पेक्ट करते हैं। तो रिस्पेक्टिव फोर्सेस में भी क्या होता है, काम ना चाहते हुए भी करना पड़ता है। क्यों? कोई चॉइस नहीं रहती है, जिससे काम करवाया जाता है उसके पास कोई चॉइस नहीं रहती है। Make people to do things, make क्या करता है, लोगों से काम करवाती है। जो Causative verb है वो काम तो सारी Causative verb करवाती है, पर Make में क्या होता है, that they do not want to, जो लोग करना नहीं चाहते, उनका मन नहीं है, लेकिन उनसे करवाया जाता है, फोर्सफुली, प्रेशराइज करके, कंपलसरी करके, रिक्वायर करके उनसे करवाया जाता है। उस समय किस वर्ब का यूज़ होगा, Make verb का यूज़ होगा। बिल्कुल आराम से आप इन सबको नोट कीजिए क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहाँ पर कि Make verb का यूज़ होना है। और जैसे जैसे Causative verb में हम आगे बढ़ रहे हैं तो आपको एक सेंटेंस में उस सेंटेंस को पढ़कर इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि यहाँ पर कौन सी Causative verb आएगी, तो वो क्या होगा, वो ये जो पॉइंट्स हैं यही आपको सेलेक्ट करने में मदद करेंगे कि यहाँ पर आप लेट लिखेंगे कि Get लिखेंगे कि Make लिखेंगे या कोई और सी Causative verb. तो इसको बहुत अच्छे से नोट कर लीजिए, फिर आगे हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर और Examples. नोट कीजिए इसको। अब हम स्ट्रक्चर देखते हैं। तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट यानी डूअर जो काम करवाता है। इसके बाद Causative verb आएगी, क्योंकि आप लोग दो Causative verb पढ़ चुके हैं, तो डूअर के बाद जो Causative verb है वो लिखना है। और यदि टेंस बदलता है तो Causative verb का ही टेंस बदलेगा, दूसरी वर्ब का टेंस नहीं बदलेगा। इसके बाद में ऑब्जेक्ट यानी पर्सन आएगा, क्योंकि काम तो व्यक्ति से ही करवाया जाएगा, और यदि वो प्रोनाउन है तो उसका ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाएगा। इसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जो दूसरी वर्ब है और जो अदर वर्ड्स हैं यदि वो हैं तो उनको लिखा जाएगा। कैसे एग्जाम्पल देखते हैं। मेरा भाई हमेशा मुझसे अपना कमरा साफ करवाता है।
अब ये तो बोलने वाले को पता है और सुनने वाले को पता है कि वो कैसे कमरा साफ करवाता है। यहाँ पर फोर्सफुली करवाता है, प्रेशर बना के करवाता है। तो क्या करेंगे, मेरा भाई करवाता है, ता है यानी सिंपल प्रेजेंट, तो my brother हमेशा है, always. My brother makes, third person singular number, makes me, I का ऑब्जेक्टिव केस क्या आ जाएगा, मी। क्लीन his room, साफ करवाना, और किसका कमरा, अपना कमरा, अपना किसका, उसका कमरा, तो यहाँ पर आ जाएगा his room. My brother always makes me clean his room. अब इससे समझ में आ जाएगा कि भाई तो प्रेशर डालकर फोर्सफुली काम करवा रहा है। एक और सेंटेंस देखते हैं, पुलिस ने उनसे सरेंडर करवाया। अब देखिए ये सरेंडर तो फोर्स से ही होता है, एक्सट्रीमली प्रेशर क्रिएट करने के बाद में। यहाँ पर उनसे कौन है, ये चोर भी हो सकते हैं, डाकू भी हो सकते हैं, गुंडे भी हो सकते हैं, कोई भी। और सरेंडर इंग्लिश वर्ड है जिसका हिंदी क्या होता है, आत्मसमर्पण। तो आ, कैसे बनाएंगे, यहाँ पे तो क्लियर ही है सेंटेंस से कि मेक Causative verb का यूज होना है। करवाया, आ यानी पास्ट इंडेफिनिट, पुलिस मेड, आ है ना तो past indefinite, made them surrender. Them कौन है, कोई भी हो सकते हैं, चोर, डाकू, लुटेरे, गुंडे, कोई भी। तो पुलिस मेड देम सरेंडर। यहाँ पर क्लियर है कि मेड वर्ब, मेक वर्ब क्यों आई है, क्योंकि ये काम तो फोर्सफुली ही होता है, एक्सट्रीमली प्रेशर को क्रिएट करके ही करवाया जाता है। इसमें कभी-कभी उनको थ्रेट भी देनी पड़ती है। तो यहाँ पर मेक Causative verb. टीचर ने सभी विद्यार्थियों से दोबारा उत्तर लिखवाया। ये क्या है यहाँ पर, ये कि तुमको ये काम करना, ये रिक्वायर्ड है कि आपको यदि गलत लिखा है तो आपको दोबारा लिखना ही पड़ेगा। तो क्या, the teacher made all the students rewrite answer, दोबारा उत्तर लिखवाए। तो दोबारा उत्तर लिखवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उनको एक रूल बना दिया कि ये तो काम तुमको करना है। और कोई भी नियम क्या होता है, वो कंपलसरी होता है, उसमें कंपल्शन होता है। जब कंपल्शन होता है तो वहाँ पर कौन सी Causative verb आएगी, वहाँ पर मेक Causative verb का यूज़ किया जाएगा। इनको आप नोट करें, ये स्ट्रक्चर है। कुछ हम लोग और इंटरेस्टिंग Examples देखेंगे मेक Causative verb को समझने के लिए, आप इनको नोट कीजिए। कुछ और इंटरेस्टिंग सेंटेंसेस देखते हैं कि किस तरह से थ्रेट से, प्रेशराइज करके, नॉर्मल प्रेशर से कैसे काम करवाया जाता है।
They made students obey the rules. उन्होंने विद्यार्थियों से नियमों का पालन करवाया। अब जो नियमों का पालन कैसे कर होता है, वो प्रेशर क्रिएट करके होता है, फोर्सफुली होता है, तो इन कंडीशंस में मेड Causative verb का यूज़ किया जाएगा। The nurse has made the patient drink the syrup. जो नर्स है उसने पेशेंट यानी मरीज को सिरप यानी जो दवाई है वो पिल, पिलाई। तो वो कैसे पिलाई? वो पिलवाई। वो कैसे पिलवाई? वो उसको थोड़ा नॉर्मल प्रेशर, ज़्यादा प्रेशर नहीं। कई बार पेशेंट्स क्या करते हैं, दवा नहीं खाते हैं, स्वाद अच्छा नहीं रहता, तो नर्स ने क्या किया, नर्स ने थोड़ा नॉर्मल प्रेशर क्रिएट करवा के उसको दवा दिलवाई। Mother made me eat vegetables. बहुत ही अच्छा, बहुत ही स्वीट एग्जाम्पल है। माँ ने मुझे ईट वेजिटेबल्स यानी सब्जियाँ मुझे खिलवाई। माँ ने मुझे सब्जियाँ खिलवाई। अब कैसे? जनरली सब्जी खाना, हरी सब्जियाँ खाना, भाजी खाना बच्चों को पसंद नहीं आता, तो क्या है, नॉर्मल प्रेशर, कभी-कभी थोड़ी छोटी मोटी मीठी सी धमकी भी लगा दी जाती है अपने काम को करवाने के लिए। जो माएँ होती हैं ऐसा करती हैं। तो माँ ने क्या किया, मुझे नॉर्मल थोड़ा सा प्रेशर लगा के मुझे सब्जी खिलाई। Why did you make me tell a lie? तुमने मुझसे झूठ क्यों बुलवाया? मैंने तो नहीं बोला, लेकिन तुमने मुझसे झूठ क्यों बुलवाया? तो झूठ कैसे बुलवाया? धमकी दे के या दबाव बना के कि नहीं ये तो तुमको बोलना ही पड़ेगा ऐसा। और अब कई बार होता भी है किसी ने थोड़ी धमकी दी या प्रेशर क्रिएट किया तो दबाव में आके दूसरा झूठ बोल देता है। तो why did you make me tell a lie, तो यहाँ पर मेक क्यों आया? ये ये मेक ये बताता है, देखो यहाँ पर ये हमको ये समझ में आ रहा है कि ये जो काम है जो डूअर करवा रहा है ये फोर्सफुली करवा रहा है, हल्की फुल्की या बड़ी धमकी लगवा के करवा रहा है, नॉर्मल या एक्सट्रीम प्रेशर में करा रहा है, या नियमों का हवाला दे के करवा रहा है, इस तरह से करवा रहा है। That's why जो Causative verb मेड यूज़ की गई। Why did you make him cry, तुमने उसे रुलवाया क्यों, तुमने उसे क्यों रुलवाया? तो ये क्या हुआ, ये जो मेक है यानी उस पर प्रेशर बना के, उसको दबाव बना के, उसको धमकी दिला के उसको रुलाया गया। तो क्या हुआ, why did you make him cry. तो ये Examples हैं, इनको भी नोट कर लीजिए और साथ में आप चाहें तो इनकी हिंदी भी लिख सकते हैं। अब आपको समझ में आ गया ये डूअर है, ये Causative verb है और डूअर काम करवाएगा तो आपको करवाना या करवाया अकॉर्डिंग टू टेंस उसमें लिखना पड़ेगा। तो आप ये लिख लीजिए। थोड़े से और एग्जाम्पल हम लोग अभी देखते हैं ताकि आपको और मेक का Concept क्लियर हो जाए। इनको आप नोट कर लीजिए।
थोड़े से और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल के पहले मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और आपको बताना चाहती हूँ कि जो ये Make verb है, ये हम जान चुके हैं कि जब डूअर फोर्सफुली अपना काम करवाता है, प्रेशराइज करवा के करवाता है, थ्रेट दे के करवाता है, या फिर नॉर्मल प्रेशर या एक्सट्रीम प्रेशर में करवाता है, या फिर किसी चीज़ का कंपल्शन कर देता है, तभी Make Causative verb use होती है। अब फोर्सफुली तो फोर्स भी मेन वर्ब है और रिक्वायर भी मेन वर्ब है। चाहे तो Make की जगह फोर्स का भी यूज़ कर सकते हैं और रिक्वायर का भी, लेकिन यदि इन वर्ब का यूज़ किया जाता है तो स्ट्रक्चर कैसे बदल जाएगा। फिर यहाँ पर she force मी, मी के बाद में यहाँ पर फिर टू आ जाएगा, टू प्लस we one लिखना पड़ेगा। ये यहाँ पर आप नोट कर लें कि यदि रिक्वायर वर्ब है तो टू प्लस we one आएगा, फोर्स वर्ब है तो टू प्लस we one आएगा। कभी-कभी एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यही पूछा जाता है कि यहाँ पर टू गायब कर दिया, आपसे कहा कि पैराग्राफ में से एरर ढूंढिए, तो आपको यदि पता होगा कि जो एरर वर्ब है, सॉरी रिक्वायर वर्ब के बाद में टू आता है, तो आप इजीली उस एरर को ट्रेस कर पाएंगे। फोर्स टू लेती, लेकिन सिमिलर कंडीशन में Make के बाद टू नहीं आता है। ये पॉइंट यदि क्लियर होगा तो उसमें से उसको पैराग्राफ में से एरर ढूंढना आ-, आसान हो जाएगा। दूसरी बात, जो रिक्वायर और फोर्स हैं ये फॉर्मल वर्ब हैं, यानी ये औपचारिक लिखा पढ़ी में उन जगह पर इनका यूज़ होता है। लेकिन जो Make है सिमिलर कंडीशन में ये क्या है, ये लीस्ट फॉर्मल है, यानी फॉर्मल तो है लेकिन बहुत ही कम, आप इसको बोलचाल की भाषा में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमको ये पॉइंट को याद रखना है। अब थोड़े से एग्जाम्पल देखते हैं। I will make you apologise, मैं तुमसे माफ़ी मंगवाऊंगा। ये क्या है, सीधे सीधे तो तुम मांगोगे नहीं, लेकिन मैं तुमसे माफ़ी मंगवाऊंगा, it means pressurise करके, धमकी देके, कैसे नहीं कैसे करके तो तुमको माफ़ी मांगनी पड़ेगी, यानी तुमसे माफ़ी मंगवाऊंगा, मैं नहीं मांगूंगा, मंगवाऊंगा, इस सेंस में Make causative. Joker makes the people laugh, joker लोगों को हंसाता है, वो खुद नहीं हंसता, वो हंसाता है नॉर्मल प्रेशर बना के, ऐसी सिचुएशन क्रिएट करके कि लोग अपने आप से हंसने लगते हैं। He made me pay his bills, उसने मुझसे अपने बिल का चुकता करवाया, बिल का भुगतान करवाया। अब किसी के पैसे को कोई यूं तो चुका नहीं देगा, क्या होगा, प्रेशराइज करना, धमकी देना, कुछ भी कहना, तो प्रेशर क्रिएट करके ही कोई किसी के बिल को, उसका जो पैसा है उसका चुकता करेगा, भुगतान करेगा। तो ये है Causative verb, जो कि कब, जब किसी काम को डूअर फोर्सफुली करवाता है, दूसरा उसको करना नहीं चाहता, वो कंपेल करता है, वो रिक्वायरमेंट देता है कि आपको काम करना है तो ऐसा ही करना पड़ेगा। थ्रेट करके, वायलेंस करके, एक्सट्रीम प्रेशर क्रिएट करके जो डूअर है वो काम करवाता है। और जब इन सिचुएशन में काम करवाया जाता है तो किस Causative verb का यूज़ करते हैं? Make Causative verb का यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपको Make Causative verb आराम से समझ में आ गई होगी। आप कंपेयर भी करिए कि अब Get और Make में क्या डिफरेंस है। Get Causative verb क्या कहती है? जब किसी को एनकरेज करके काम कराया जाता है, जब किसी को परसुएट करके काम कराया जाता है, जब किसी को कन्विंस करके काम कराया जाता है तो Get verb आती है। लेकिन यदि किसी को प्रेशर क्रिएट करके काम कराया जाता है तो अब Get का यूज़ ना करके किसका यूज़ करेंगे? Make Causative verb का यूज़ करेंगे। दोनों के स्ट्रक्चर भी डिफरेंट है, तो आप ये कंपैरिजन भी करते चलिए। इससे क्या होगा, आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि कौन सी Causative verb अपने साथ इन्फिनेटिव लेती है, कौन सी Causative verb विदाउट इन्फिनेटिव आती है। तो आप इस वीडियो को बार-बार देखें, बल्कि पूरे जो वर्ब के वीडियोस को ही देखें, क्योंकि जो वर्ब है वो इंग्लिश की बैकबोन है। कोई जो इंग्लिश लैंग्वेज को यदि अच्छे से समझना है तो हमें वर्ब के फंक्शंस को, वर्ब के किस तरह से वो कैसे यूज़ होती है, ये समझना पड़ेगा। तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़िए, रूल्स को नोट कीजिए, इन पर प्रैक्टिस कीजिए। आगे एक और इंटरेस्टिंग Causative verb पढ़ेंगे, Make के कुछ और usages भी हम लोग जानेंगे। और तब तक के लिए, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए जय हिंद।